नमस्कार दोस्तों, हमारे इस चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले number system एंड कन्वर्जन्स के बारे में। देखेंगे कि कौन सी कौन सी number systems हम कंसीडर करते हैं हमारे कंप्यूटर सिस्टम के लिए। साथ ही साथ बात करेंगे कि कैसे किसी नंबर को हम एक number system से दूसरे number system में कन्वर्ट करते हैं। तो बात करें हमारे number systems के बारे में, तो हमारे number systems में हमारे पास चार बेसिक number systems हैं जिनको हम रेगुलर बेसिस पे यूज करते हैं किसी भी नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए। सबसे पहले है हमारा decimal, जिसमें हम जीरो से नाइन के बीच के डिजिट्स को यूज करते हैं ताकि हम किसी भी नंबर को रिप्रेजेंट कर सके। और इसका significance क्या है कि हम इसको डे टू डे लाइफ में यूज करते हैं किसी भी नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए। फिर आती है binary. Binary में क्या है कि हम जीरो और वन को यूज करते हैं ताकि हम किसी भी नंबर को रिप्रेजेंट कर सके, और उसके बारे में हम देखेंगे थोड़ी देर में कि उसका significance क्या है और हम किसी भी नंबर को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं हमारे binary number system में। फिर हम बात करेंगे हमारे octal number system की, जिसमें हम जीरो से सेवन के डिजिट्स को यूज करते हैं और उसका भी significance और हम सारे जो कन्वर्जन्स हैं और कैसे रिप्रेजेंट करते हैं हमारे octal number system में किसी भी नंबर को, वो हम थोड़ी देर में देखेंगे। और लास्ट में बात करेंगे हमारे hexadecimal number system के बारे में, जिसकी रेंज वैसे तो जीरो से फिफ्टीन है, पर जैसे हम जानते हैं कि नाइन के बाद हमारे जो सारे नंबर्स हैं उसमें हम हमारे अल्फाबेट्स यूज करते हैं जो है ए से लेके एफ तक। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले हमारे binary के number system के बारे में और उनके जो कन्वर्जन्स है या फिर हमारे जो टेक्निक्स है जिससे हम रिप्रेजेंट करते हैं हमारे binary number system को, और साथ ही साथ उसके significance के बारे में। तो binary number system में हम क्या करते हैं कि हमने देखा कि हम किसी भी नंबर को जीरो और वन के फॉर्मेट में रिप्रेजेंट करते हैं, तो वो कैसे करते हैं वो हम देखेंगे अभी थोड़ी देर में। साथ ही साथ अगर कोई नंबर binary में लिखा गया है तो उसको हम डिनोट करते हैं ब्रैकेट के बाहर ऐसे टू लिख के, और इससे हमें पता चलता है कि हमारा जो नंबर है वो हमारा binary नंबर है। अब बात करते हैं कि हम किसी भी नंबर को कैसे binary में लिखते हैं, यानी कि जैसे मान लीजिए मेरा कोई decimal नंबर है थर्टी फाइव और उसे मुझे लिखना है मेरे binary फॉर्मेट में, तो उसके लिए पूरा जो कन्वर्जन होता है वो अभी हम समझते हैं। तो सबसे पहले हम हमारा जो नंबर है वो लिख लेते हैं और उसके बाद उसको टू से डिवाइड करते चलते हैं, और टू से डिवाइड करते करते उसके जो सारे रिमाइंडर्स होंगे वो हम एक साइड लिखेंगे। यानी कि सबसे पहले हम टू से डिवाइड करते हैं थर्टी फाइव को, तो हमारा जो मल्टीपल आता है टू का मल्टीपल, तो टू का मल्टीपल सेवनटीन अगर हम देखें तो सेवनटीन टू ज़ा क्या है थर्टी फोर। तो थर्टी फाइव को अगर हमें डिवाइड करना है तो उसको हम पहले, अ, टू से डिवाइड करेंगे तो आएगा सेवनटीन और हमारा रिमाइंडर आएगा वन। फिर हम वापस से सेवनटीन को डिवाइड करेंगे टू से, तो क्या होगा कि हमारा मल्टीपल जो आएगा वो एट आएगा और हमारा जो रिमाइंडर आएगा वो वापस आएगा वन। फिर हम वापस से एट को डिवाइड करते हैं टू से तो आएगा हमारा फोर, और डायरेक्टली क्योंकि ये एट डिवाइड हो रहा है तो हमारा क्या आएगा, रिमाइंडर जीरो आएगा।
सेम बात करते हैं हमारे फोर के बारे में, तो उसको हम डायरेक्टली डिवाइड कर सकते हैं, इसलिए हमारा वापस से क्या हुआ कि रिमाइंडर आ गया ज़ीरो। फिर हम वापस से इसको डिवाइड करते हैं, हमारे फोर को हमने डिवाइड किया तो हमारा क्या बचा टू। अब टू को वापस से टू से डिवाइड करेंगे तो आएगा वन और रिमाइंडर वापस आएगा ज़ीरो। और लास्ट में वापस से हम इसको डिवाइड करते हैं वन को, तो उसमें लास्ट में हमारा मल्टीपल क्या आएगा ज़ीरो। तो जब तक ज़ीरो मल्टीपल नहीं आ जाता हमें डिवाइड करते जाना है और लास्ट में हमारा रिमाइंडर क्या बचा वन। तो अब ये जो सारे रिमाइंडर्स आए उसकी मदद से हम हमारे 35 को रिप्रेजेंट कर सकते हैं हमारे binary फॉर्मेट में। वो कैसे कि ये जो सारे रिमाइंडर्स है वो नीचे से लेके हम ऊपर तक सीक्वेंस में लिखेंगे और उसकी मदद से रिप्रेजेंट होगा हमारा 35 नंबर। तो हमारे रिमाइंडर्स क्या है, नीचे से लेके ऊपर तक one zero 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 one one. तो अगर हमें रिप्रेजेंट करना है 35 को हमारे binary सिस्टम में तो वो कैसे करेंगे 1 0 0 1 1 के फॉर्मेट में। तो हमारे किसी भी नंबर को हम कन्वर्ट कर सकते हैं हमारे binary नंबर में इस मेथड की मदद से। अब जो बात यह है कि हमारी जो मेथड है ये वो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाती है अगर मुझे कोई बड़ा सा नंबर रिप्रेजेंट करना हो binary में। जैसे कि मान लीजिए मुझे रिप्रेजेंट करना है 1024, तो 1024 अगर मुझे रिप्रेजेंट करना है तो इसको मुझे बार बार अगर मैं टू से डिवाइड करता जाऊंगा तो ये बहुत ही लंबा हो जाएगा और मैं किसी भी बड़े नंबर के लिए ये मेथड यूज़ नहीं कर सकता। तो इसके लिए एक शॉर्टकट मेथड हम देखते हैं कि हम कैसे किसी बड़े नंबर को ईजिली रिप्रेजेंट करते हैं हमारे binary सिस्टम में। तो हमारे किसी भी decimal नंबर को हम रिप्रेजेंट अगर करना चाहें हमारे binary में तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि हमारा पूरा जो स्केल है टू रेस टू पावर का, यानी कि टू रेस टू जीरो से लेके जितने भी हमें नंबर्स चाहिए उसका हम पूरा स्केल लिख लेंगे। और फिर क्या करेंगे कि जिस नंबर को हमें कन्वर्ट करना है हमारे binary में उसको हम चेक करेंगे कि वो कौन से दो नंबर्स के बीच में लाई करता है हमारी स्केल के ऊपर। यानी कि जैसे बात करें हमारे 35 की, तो हमारा 35 अगर हम देखें तो हमारे 32 से बड़ा है और साथ ही साथ हमारे 64 से छोटा है, यानी कि हमारा जो 35 नंबर है वो लाई करेगा इधर कहीं बीच में, ठीक है। तो इससे हम आइडेंटिफाई करते हैं कि हमें कितने डिजिट्स चाहिए होंगे हमारे binary में हमारे हमारे कोई decimal नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो यहाँ पे हमने आइडेंटिफाई कर लिया कि हमें हमारे छह डिजिट की जरूरत पड़ेगी हमारे 35 नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो अब सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हमारा जो 35 है उसके लिए हमारा सबसे पहले रिक्वायर्ड होगा हम 32 वाले बिट को वन कर दें, यानी कि हम 35 को अगर रिप्रेजेंट करना चाहे तो वो हमारे 32 से बड़ा है, यानी कि हमें 32 तो चाहिए ही होगा।
तो इसलिए हमने क्या किया कि हमने उसको वन कर दिया इस डिजिट को, यानी कि हमने सबसे पहले थर्टी टू को ले लिया। अब हम जो भी हमारे नंबर के नीचे की बिट वन करेंगे, यानी कि हमारे जो नंबर के नीचे का जो डिजिट है वो वन करेंगे, वो हम उसमें ऐड करते जाएंगे थर्टी टू में, ताकि हम पहुंच सके थर्टी फाइव तक। अब आप बात करते हैं कि थर्टी टू तो हमने ले लिया, उसके बाद हम क्या सिक्सटीन ले सकते हैं? तो हम सिक्सटीन नहीं ले सकते, क्योंकि थर्टी टू में अगर हम ऐड करेंगे सिक्सटीन तो वो हो जाएगा फोर्टी एट, और वो फोर्टी एट हमारे थर्टी फाइव से बड़ा है, तो हम ये नहीं कर सकते। तो यानी हमारा जो सिक्सटीन वाला डिजिट होगा वो होगा जीरो। साथ ही साथ बात करेंगे हमारे एट के बारे में, तो ये जो टू रेस टू थ्री यानी एट है वो वाला डिजिट भी हम नहीं ले सकते, क्योंकि अगर हम थर्टी टू में एट को ऐड करें तो हो जाएगा वो फोर्टी, और फोर्टी हमारे थर्टी फाइव से बड़ा है, तो वो भी हम जीरो रखेंगे। हम ना ही हमारा टू रेस टू टू ले सकते हैं जो है फोर, क्योंकि अगर हमने टू रेस टू टू ले लिया तो क्या होगा कि हमारे थर्टी टू में हम ऐड कर रहे हैं वापस से फोर, जो बनेगा क्या हमारा थर्टी सिक्स, और वो हमारे थर्टी फाइव से बड़ा है। अब बात करते हैं हमारे टू रेस टू वन यानी टू के बारे में, तो वो हम ले सकते हैं, क्योंकि हमारे थर्टी टू में अगर हम ऐड करें हमारा टू तो वो बनेगा थर्टी फोर, तो इसलिए हम उसको ले सकते हैं। अब बचा क्या हमारे पास, हमारे पास लास्ट डिजिट बचा हमारा वन, और हमें ज़रूरत भी वन की है, क्योंकि हमारे पास थर्टी फोर हो चुका है और लास्ट हमें ये चाहिए वन, ताकि हम क्या करें कि हमारा थर्टी फाइव नंबर हमारे binary में रिप्रेजेंट कर सकें। तो अगर हमें किसी भी नंबर को रिप्रेजेंट करना है, हमारे decimal नंबर को binary में रिप्रेजेंट करना है, तो उसके लिए हम ऐसे पूरी स्केल बना सकते हैं, और स्केल के हिसाब से हम बार बार चेक कर सकते हैं कि वो किसके दो नंबर के बीच में लाई करता है, और उससे हमें पता चलेगा हमें कितने डिजिट्स चाहिए, और उसके बाद हम ऐसे एडिशन करके इजीली हमारे नंबर को कन्वर्ट कर सकते हैं हमारे binary फॉर्मेट में। तो यहाँ पे ये है हमारा binary इक्विवेलेंट हमारे थर्टी फाइव के लिए, और हमने देखा हमारी पुरानी जो मेथड थी जिसमें हम डिवीजन के थ्रू हमारा इक्विवेलेंट निकालते थे decimal का binary में, तो उससे ये मेथड काफ़ी अच्छी है जब बात आती है बड़े नंबर्स की। जैसे अगर बात करें हमारे वन जीरो टू फोर को रिप्रेजेंट करने की, तो वन जीरो अगर वन जीरो टू फोर को अगर हम रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो उसमें हम चेक करेंगे पूरी स्केल में कि उस वो कहाँ पे लाई करता है। तो हमने जैसे देखा कि वो एग्जैक्टली इक्विवेलेंट है हमारे टू रेस टू टेन, तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे वन कर देंगे और बाकी जो सारे नंबर्स हैं वो हो जाएंगे जीरो। तो अगर हमें रिप्रेजेंट करना है वन जीरो टू फोर को binary में, तो वो ये आएगा नंबर, और इसके हमें टोटल इलेवन डिजिट्स चाहिए रिप्रेजेंट करने के लिए। तो अब तक हमने देखा कि हम कैसे किसी decimal नंबर को कन्वर्ट करते हैं हमारे binary नंबर में। अब देखते हैं कि हम कैसे किसी binary नंबर को कन्वर्ट करते हैं हमारे decimal नंबर में। इसके लिए हम क्या कर रहे हैं, कोई एक रैंडम binary नंबर ले रहे हैं, जैसे one zero one one zero one. अब अगर हमें इसे कन्वर्ट करना है हमारे decimal में, तो हम क्या करेंगे कि हर एक जो डिजिट है उसको मल्टीप्लाई करेंगे two raise to I minus one से।
जहां पे आई क्या है, हमारे डिजिट की पोजीशन है। अब इसका क्या मतलब है ये समझते हैं अभी। तो जैसे हम हमारी फर्स्ट डिजिट के बारे में बात करें तो हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे two raise to I minus one, यानी कि इसकी पोजीशन क्या है, वन है, तो two raise to I minus one क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, जहां पे आई की वैल्यू क्या होगी, वन होगी, इसलिए टू रेस टू जीरो से हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे। वैसे ही हम हमारे सेकेंड लास्ट डिजिट को मल्टीप्लाई करेंगे टू रेस टू वन से, और ऐसे हम आगे सारे डिजिट्स को एक के बाद एक मल्टीप्लाई करते जाएंगे। अगर आप ध्यान से देखें तो ये वही स्केल है जो हमने इसके पहले अप्लाई की थी हमारे किसी decimal नंबर को कन्वर्ट करने के लिए। और अब क्या करेंगे, ये जो सारे आउटपुट्स आ रहे हैं इनको हम ऐड कर देंगे एक साथ। तो हमारा वन इंटू वन क्या होगा, one plus zero into two zero, फिर वन इंटू फोर फोर, तो हम यहाँ ऐड कर देंगे फोर, फिर one into eight eight plus zero into sixteen is zero and one into thirty two is thirty two. तो अगर हम अगर हम इन सबको ऐड कर दें तो हमारा क्या आएगा आउटपुट, तो हमारा ये जो रैंडम binary नंबर हमने लिया था उसका आउटपुट क्या आ रहा है, 45 आ रहा है। यानी कि अगर हमें किसी भी binary नंबर को decimal में कन्वर्ट करना है तो हम उनको ऐसे मल्टीप्लाई करके सबका एडिशन कर दें तो हमें हमारा decimal नंबर मिल जाएगा। तो बात करें हमारी इस binary number system के significance की, तो हमारे इस number system का significance क्या है कि हमारा जो पूरा सिस्टम है वो बना है ट्रांजिस्टर लॉजिक पे या फिर हमारे सीमॉस लॉजिक पे। अब ये जो ट्रांजिस्टर और सीमॉस लॉजिक है ये हमारे अल्फाबेट्स नहीं समझ सकता, या ना ही ये हमारे हमारे जीरो से नाइन के जो सारे डिजिट्स हैं वो समझ सकता है। तो बात यह है कि हम यूज करते हैं हमारे जीरो और वन का लॉजिक, यानी कि हमारे ट्रांजिस्टर और सीमॉस जीरो को कैसे देखता है, एक लो सिग्नल देखता है और हमारे वन को as a high signal consider करता है। तो हमारे ट्रांजिस्टर और सीमॉस लॉजिक जो पूरा फंक्शन करता है, यानी कि हमारा जो पूरा हार्डवेयर फंक्शन करता है वो जीरो और वन के फॉर्मेट में, यानी लो या फिर हाई के फॉर्मेट में फंक्शन करता है। तो इसलिए हम binary number system को यूज करते हैं। और जब हमने सबसे पहला कंप्यूटर बनाया था तो उसमें हमारे जो सारे इनपुट आउटपुट्स थे और साथ ही साथ जो हमारे सारे प्रोग्राम्स थे वो हम हमारे सिस्टम में कैसे डालते थे, हमारे जीरो और वन के फॉर्मेट में डालते थे। इसलिए हमारा ये binary number system जानना बहुत ही ज़रूरी है ताकि हम समझ सके कि हमारा पूरा कंप्यूटर हार्डवेयर कैसे फंक्शन करता है हमारे पूरे जो सारे कमांड्स है उसके लिए, और साथ ही साथ वो कैसे इंटरप्रेट करता है हमारे पूरे जो सारे कमांड्स है या फिर प्रोग्राम्स है उनको जीरो और वन के फॉर्मेट में, यानी कि लो और हाई के फॉर्मेट में। तो अब हमने देख ली है हमारी binary number system. चलिए अब देखते हैं हमारी octal number system के बारे में।
हमारी octal number system क्या कहती है कि हम किसी भी नंबर को रिप्रेजेंट कर सकते हैं हमारे ज़ीरो से सेवन के बीच के डिजिट्स को यूज करके, यानी कि हमारे जो सारे decimal नंबर है हम उनको रिप्रेजेंट कर सकते हैं हमारे ज़ीरो से लेके सेवन के बीच के डिजिट्स को यूज करके हमारी octal number system में। तो चलिए एक ट्राई करते हैं कि हमारे किसी भी decimal नंबर को कन्वर्ट करके देखते हैं हमारे octal नंबर में। तो इसका कन्वर्जन कैसे होता है, मान लीजिए कि मेरे को थर्टी फाइव नंबर को कन्वर्ट करना है मेरे octal number system में, तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि वापस से हमने जो पहले ट्रिक अप्लाई की थी कि एक एक जगह हम लिख रहे हैं हमारा नंबर, एक जगह आएगा रिमाइंडर और यहाँ पे हम डिवाइजर लिखेंगे और यहाँ डिवाइजर में हम यूज़ करेंगे एट, क्योंकि यहाँ टोटल एट नंबर्स हम यूज़ करते हैं, तो एट यहाँ यूज़ करेंगे और थर्टी फाइव को डिवाइड करेंगे एट से, तो हमारा रिमाइंडर क्या बचेगा थ्री, क्योंकि हम एट फोर ज़ा थर्टी टू आएगा और हमारा रिमाइंडर बचेगा थ्री। फिर हम वापस से ट्राई करेंगे हमारे फोर को डिवाइड करने की एट के थ्रू, तो क्या होगा यहाँ पे जीरो आ जाएगा क्योंकि हम इसको डिवाइड नहीं कर सकते और हमारा रिमाइंडर क्या बचा फोर। अगर हम लिखना चाहते हैं अब थर्टी थर्टी फाइव को हमारे octal number system में, तो हम क्या करेंगे कि नीचे से लेके सारे रिमाइंडर्स लिखना स्टार्ट करेंगे। तो हमारा नंबर क्या बन रहा है, तो अगर हमारे थर्टी फाइव को इक्विवेलेंट देखें हमारे octal number system में, वो बनेगा फोर्टी थ्री। तो ऐसे हम कन्वर्ट कर सकते हैं हमारा कोई भी decimal number into octal number system. और ये जो कन्वर्जन है ये बड़े नंबर्स के लिए थोड़ा इनएफिशिएंट है। तो जैसे हमने देखा था हमारे binary नंबर का ट्रिक, हम इसमें भी एक ट्रिक देखते हैं कि हम कैसे इसको इजीली इंप्लीमेंट कर सकते हैं या फिर कैसे इजीली हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं हमारे octal number system में किसी भी decimal नंबर को। तो हमारे decimal नंबर को कन्वर्ट करने के लिए हमारे octal number system में हम क्या करते हैं कि जैसे हमने binary में पूरा स्केल लिया था टू रेस टू पावर का, वैसे हम यहाँ पे एट रेस टू पावर की स्केल लेते हैं। तो हमारी स्केल क्या बनेगी, eight raise to power zero, eight raise to power one, eight raise to two, eight raise to three and ऐसे कंटिन्यू जितने हमें नंबर्स की जरूरत पड़ेगी हमारे नंबर जो हमें कन्वर्ट करना है उसके हिसाब से। तो सबसे पहले ट्राई करते हैं हमारा जो थर्टी फाइव हमने अभी कन्वर्ट किया उसको वापस से इसके थ्रू कन्वर्ट करने की। तो हम binary number system में क्या करते थे कि नंबर को देख के आइडेंटिफाई करते थे कि वो हमारी स्केल पे कौन से दो नंबर के बीच में लाई करेगा। तो हमारा जो थर्टी फाइव है वो यहाँ पे हमारे एट से बड़ा है और हमारे सिक्सटी फोर से छोटा है, तो वो लाई करना चाहिए हमारी स्केल पे कहीं यहाँ पे। और देखें तो हमारे थर्टी फाइव को कंस्ट्रक्ट करने के लिए हम यूज कर सकते हैं हमारा एट और हमारा वन। और यहाँ पे हमारे क्या है कि हमारे पास जीरो से सेवन के सारे जो डिजिट्स हैं वो अवेलेबल है हमारे नंबर्स के साथ मल्टीप्लाई करने के लिए, जबकि binary में क्या था कि हमारे पास वन एंड जीरो ही अवेलेबल थे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि सबसे पहला ये जो डिजिट है उसको यूज करके हम हमारे थर्टी फाइव से एकदम क्लोज पहुंच जाएंगे जितना हो सके, यानी कि हम इसको हमारे मैक्सिमम नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे जितना हो सके, ताकि हम हमारे थर्टी फाइव से एकदम पास पहुंच जाए। तो अगर हम देखें तो हम एट को मल्टीप्लाई कर सकते हैं फोर से, ताकि हम हमारे थर्टी फाइव के एकदम क्लोज पहुंच जाए जो है थर्टी टू।
अगर हम एट को मल्टीप्लाई करते फाइव से तो हमारा आ जाता फोर्टी और वो हमारे इस नंबर से बड़ा है तो हम वो यूज़ नहीं कर सकते थे। इसलिए हमने इसको मल्टीप्लाई किया फोर से तो हमारा आया थर्टी टू और अब बचा क्या है हमारे पास? हमारे पास ये नंबर बचा है और उसको हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं ज़ीरो से लेके सेवन के बीच के डिजिट्स के साथ, ताकि हम पहुँच सके हमारे थर्टी फाइव तक। तो ऑलरेडी हम थर्टी टू तक तो पहुँच ही गए और हमें और कितने चाहिए? थ्री चाहिए। तो हम क्या करेंगे कि हमारे ये जो वन नंबर है, उसको मल्टीप्लाई करेंगे हमारे थ्री से, यानी कि eight raise to power zero को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से और उसको ऐड कर देंगे हमारे थर्टी टू में तो क्या बन जाएगा हमारा? थर्टी फाइव बन जाएगा। तो ऐसे हम सिंपली कन्वर्ट कर सकते हैं हमारे किसी भी decimal नंबर को हमारे octal number system के लिए। चलिए अब ट्राई करते हैं किसी बड़े नंबर को कन्वर्ट करने की हमारे octal number system में। तो यहाँ हमने दो नंबर लिए हैं 1024 और 1605 और उनको हम कन्वर्ट करना चाहते हैं हमारे decimal से octal number system में। तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि सबसे पहले हम चेक करेंगे कि वो पूरी स्केल में कहाँ पे लाई करते हैं। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि हमारे 512 से हमारा नंबर बड़ा है और हमारे 4096 से छोटा है, यानी कि वो लाई करेगा इन दोनों नंबर्स के बीच में। अब हम क्या करेंगे कि हमारे 512 को यूज करके हमारे 1024 के एकदम नजदीक पहुँचने की ट्राई करेंगे जितना हो सके। तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि 512 को मल्टीप्लाई करेंगे 0 से 7 के बीच के जो सारे डिजिट्स हैं उनमें से किसी के साथ, ताकि हम इसके पास पहुँच सके। तो अगर हम देखें तो 512 इंटू टू करें डायरेक्टली तो क्या हमें मिलेगा 1024, यानी कि हमें बाकी किसी नंबर की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो हम क्या करेंगे, बाकी नंबर्स को मल्टीप्लाई कर देंगे 0 से और ये बन के आएगा हमारा octal में 1024। अब बात करते हैं 1605 के बारे में। तो 1605 वापस से 512 और 4096 के बीच लाई करता है। अगर हम यहाँ पे देखें तो 512 को यूज करके हम हमारे 1605 के एकदम पास पहुँचने की ट्राई करते हैं। तो 512 को अगर हम मल्टीप्लाई करें 3 से तो क्या आएगा, 1536 आता है। अगर हम 512 को मल्टीप्लाई करें 3 से, और अगर हम 512 को मल्टीप्लाई करें 4 से तो आएगा 2048। तो जैसे हम जानते हैं कि 2048 तो काफ़ी बड़ा है हमारे इस नंबर से, तो हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, यानी कि हम 512 को पहले मल्टीप्लाई करेंगे 3 से। और अब देखते हैं कि हमें और कितने ज़्यादा नंबर्स चाहिए हमारे 1605 के पास पहुंचने के लिए। तो अगर हम इसमें से निकाल दें 1536 तो हमारा बचेगा 69। तो और हमें 69 नंबर्स की ज़रूरत है हमारे नंबर के पास पहुंचने के लिए, हमारा नंबर कंस्ट्रक्ट करने के लिए। तो अब इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले देखेंगे कि हम 64 का कौन सा मल्टीपल ले सकते हैं हमारे 69 को कंस्ट्रक्ट करने के लिए। तो वो क्या होगा कि 64 इंटू वन कर दें तो वो क्या आएगा 64, यानी कि यहाँ से हम 64 को निकाल दें तो बचा क्या, हमें चाहिए 5। और अब 5 को कंस्ट्रक्ट करने के लिए हम 8 का यूज़ तो कर नहीं सकते, तो यहाँ पे हम क्या डाल देंगे, 0 डाल देंगे। और यहाँ पे जो लास्ट है हमारा एट रेस टू जीरो यानी कि 1, उसमें हम मल्टीप्लाई कर देंगे 5 को, ताकि हमें हमारा लास्ट का जो 5 बचा था वो भी मिल जाए। तो ये है हमारा 1605 का octal कन्वर्जन जो है 3105। तो ऐसे हम सिंपली कन्वर्ट करते हैं हमारे किसी भी decimal नंबर को हमारे octal number system में। और चलिए अब देखते हैं इस octal number system का significance क्या है। तो हमारे binary number system में हमने देखा था कि हमारा जो नंबर है 1024 उसको हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं 11 डिजिट्स की मदद से। अब बात यह कि हम इनिशियल फेज में कंप्यूटर्स के क्या करते थे कि प्रोग्राम को एज binary इनपुट देते थे और binary आउटपुट को हम फिर कंसिडर करते थे और उसको इंटरप्रेट करते थे। तो उसमें प्रॉब्लम क्या होती थी कि जैसे कि हम 1024 की बात करें कि हमें सिस्टम में 1024 नंबर डालना है एज इनपुट, तो उसके लिए हमें पूरे 11 डिजिट्स का नंबर डालना पड़ता था। यानी कि अगर ये 11 डिजिट्स के नंबर में कहीं भी ऊपर नीचे हो गया, यानी कि कोई भी नंबर 1 या 0 हो गया ऊपर नीचे, तो उसमें क्या होता है कि पूरा नंबर चेंज हो जाता है। और उसकी वजह से क्या होगा कि हमें वापस से पूरा अलग से नंबर डालना पड़ेगा हमारी सिस्टम को बताने के लिए कि हमारा मतलब है कि हम 1024 को एज इनपुट डालना चाहते हैं। तो वो प्रॉब्लम बहुत क्रिएट करता था, क्योंकि ह्यूमन के लिए इतना बड़ा नंबर एफिशिएंटली डालना बहुत ही हार्ड है। और जैसे ये तो 1024 है, इससे भी बड़े नंबर अगर हमें इनपुट करने हैं तो हमारा जो नंबर होगा वो binary में काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो इसकी वजह से क्या होता था, एज इनपुट डालने में भी हमें इसको प्रॉब्लम आती थी, और एज आउटपुट अगर हम binary से decimal में नंबर कन्वर्ट करना चाहते थे तो भी हमें बहुत टाइम लगता था ये इंटरप्रेट करने के लिए कि हमारा binary नंबर हमारे decimal में आउटपुट क्या दे रहा है। तो वो पूरा जो था वो बहुत ही लंबा प्रोसेस हो जाता था, टीडीएस हो जाता था और ह्यूमंस के लिए काफ़ी हार्ड हो जाता था। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि हम octal number system use करना हमने स्टार्ट किया, ताकि क्या हो कि हमारा जो binary नंबर है उसके कंपैरिजन में हमारा octal नंबर क्या है, छोटा है एज कंपेयर टू हमारा binary नंबर, इसकी लेंथ बहुत कम है। जैसे कि हम देखें 1024 की बात करें तो 1024 हमारे binary में 11 डिजिट्स का है, जबकि यहाँ बस वो 4 डिजिट्स का नंबर है। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि octal number system में लेंथ काफ़ी कम हो जाती है हमारे इनपुट आउटपुट की। तो हम octal number system में इनपुट आउटपुट डालना स्टार्ट कर रहे थे ताकि हमें ये जो कंफ्यूजन हो रहा था पूरे binary में कि इतना नंबर, इतना बड़ा नंबर हम कैसे इंटरप्रेट करें और कैसे इनपुट करें, अगर कहीं कंफ्यूजन या फिर कोई मिस्टेक हो गई तो पूरा नंबर वापस से इनपुट करना पड़ता था। तो वो जो सारी प्रॉब्लम्स होती थी उसको हमने एलिमिनेट करने के लिए क्या किया कि octal number system का यूज करना स्टार्ट किया। और सेम significance है हमारे hexadecimal का कि hexadecimal नंबर्स भी काफ़ी छोटे होते हैं हमारे binary से, इसलिए हमने उसको भी यूज़ करना स्टार्ट किया था ताकि हम binary को एलिमिनेट कर सके। और हम क्या करते थे कि octal number system में इनपुट डालते थे हमारे सिस्टम में, हमारा सिस्टम उसको एज binary में इंटरप्रेट करता था और बाद में वो यूज करता था उस इनपुट को। और आउटपुट डालते वक्त वो क्या करता था, binary में आउटपुट देता था, फिर हम उसको कन्वर्ट करवाते थे हमारे octal में, और एज हमारे जो ह्यूमन को आउटपुट मिलता था वो octal number system में मिलता था ताकि हम इजीली उसको इंटरप्रेट कर सके।
तो हमारे octal number system का और हमारे hexadecimal number system का क्या significance है कि वो हमारे binary नंबर से काफ़ी छोटे नंबर्स देता है और इसलिए हम ह्यूमंस उसको इजीली इंटरप्रेट कर सकते हैं और उसको इजीली यूज कर सकते हैं। तो ये है हमारे octal और हमारे hexadecimal number system का significance. और हम binary को इसलिए हम मेजरली यूज नहीं करते किसी भी नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए, क्योंकि वो काफ़ी लंबा नंबर देता है और उसको इंटरप्रेट करने में काफ़ी प्रॉब्लम आती है। तो चलिए देखते हैं कि अब हम कैसे octal में से decimal में कन्वर्ट करते हैं हमारे नंबर्स। तो हम कन्वर्ट करना चाहे किसी भी हमारे octal नंबर को decimal में, तो उसके लिए हम उसको क्या करेंगे कि हमारे जो नंबर के डिजिट्स हैं उनको हम मल्टीप्लाई करेंगे eight raise to I minus one से। जैसे हमने binary में क्या किया था, two raise to I minus one से किया था, वैसे यहाँ पे eight raise to I minus one से करेंगे, जहाँ पे हमारा आई क्या होगा, हमारा जो डिजिट है उसकी पोजीशन होगी। तो एक रैंडम नंबर लेके ट्राई करते हैं, हमारे octal रैंडम नंबर को हम ट्राई करते हैं हमारे decimal में कन्वर्ट करने की। तो मान लीजिए मैंने कोई नंबर लिया है फोर थ्री फाइव, तो हमारा ये जो octal नंबर है उसमें यहाँ का जो हमारा डिजिट है वो कौन सा डिजिट है, फर्स्ट डिजिट है हमारे नंबर का। हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे eight raise to I minus one, यानी कि eight raise to one minus one, क्योंकि ये फर्स्ट डिजिट है, तो एट रेस टू जीरो से। इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे एट रेस टू वन से, और इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे एट रेस टू टू से, यानी कि ये ये किससे मल्टीप्लाई होगा, सिक्सटी फोर से, ये एट से मल्टीप्लाई होगा और ये वन से मल्टीप्लाई होगा। तो हमारा आंसर कैसे आएगा, four into sixty four plus eight into three plus five into one. तो ये कितना आ रहा है, two fifty six plus twenty four plus five, जो कि हमारा बन के आएगा टू एटी फाइव। तो ये जो हमारा रैंडम हमारा नंबर था octal नंबर, वो decimal में कन्वर्ट होके आ रहा है टू एटी फाइव में। तो ऐसे हम हमारे किसी भी octal नंबर को कन्वर्ट कर सकते हैं हमारे decimal में। तो चलिए अब देखते हैं हमारे hexadecimal नंबर्स के बारे में कि हमारी hexadecimal number system क्या है, उनको हम कैसे कन्वर्ट करते हैं decimal से hexadecimal में, और साथ ही साथ उसके significance और उसका hexadecimal to decimal conversion देखते हैं। तो hexadecimal number system में हम क्या करते हैं कि हम जीरो से लेके फिफ्टीन तक के जो डिजिट्स हैं उनको यूज करते हैं ताकि हम किसी भी नंबर को रिप्रेजेंट कर सकें। और बात यहाँ पे यह है कि हम जीरो से नाइन के जो डिजिट्स हैं वो यूज करते हैं, और उसके बाद टेन से लेके फिफ्टीन तक के जो डिजिट्स हैं यानी कि जो नंबर्स हैं उनको हम ए से लेके एफ तक के साथ हम रिप्रेजेंट करते हैं। यानी कि ए क्या है हमारा टेन है और एफ क्या है हमारा फिफ्टीन है।
तो चलिए किसी एक नंबर को ट्राई करते हैं हम decimal से hexadecimal में कन्वर्ट करने की। और हमारी कन्वेंशनल मेथड क्या है कि हम किसी भी नंबर को कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, बार बार उसको कंटिन्यूअसली डिवाइड करते हैं। जैसे अगर हमारा hexadecimal है तो हम उसमें कंटिन्यूअसली नंबर को डिवाइड करेंगे 16 से। binary में हमने 2 से किया था और octal में हमने 8 से किया था, यहाँ पे हम करेंगे 16 से। तो चलिए ट्राई करते हैं। जैसे मैंने 31 नंबर लिया, उसको मैं कन्वर्ट करना चाहता हूँ हमारे hexadecimal में, तो मैं क्या करूँगा कि उसको कंटिन्यूअसली डिवाइड करता जाऊँगा जब तक मेरा क्वोशेंट जो होता है वो जीरो नहीं आ जाता, यानी कि जो मल्टीप्लायर होता है वो जीरो नहीं आ जाता। तो यहाँ भी बीच में नंबर लिखूंगा, यहाँ साइड में रिमाइंडर, और यहाँ पे मेरा आएगा 16 जो होगा मेरा कन्वर्जन के लिए। तो अब मैं इसको अगर 31 को डिवाइड करना चाहूँ 16 से, तो हम सब जानते हैं कि 16 टू ज़ा थर्टी टू होता है, पर वो इस नंबर से बढ़ जाएगा, तो हमें 16 वन से ही लेना पड़ेगा। और हमारा रिमाइंडर क्या बचेगा, यहाँ पे 15 बचेगा। और इसके बाद हम वापस अगर इसको डिवाइड करना चाहें तो डिवाइड नहीं कर सकते, तो यहाँ पे ज़ीरो और हमारा रिमाइंडर क्या बचा, वन बचा। तो अब अगर हमें हमारे 31 नंबर को लिखना है hexadecimal सिस्टम में, तो हम कैसे लिखेंगे, हम रिमाइंडर्स को चेक करेंगे और उसके हिसाब से हम उसको नीचे से ऊपर के ऑर्डर में लिखेंगे। तो यहाँ क्या आएगा वन, और फिर यहाँ क्या है 15 है, और 15 को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, हमारे एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे वन एफ, और ये होगा हमारा hexadecimal में 31 नंबर। तो चलिए हम ट्राई करते हैं कुछ और नंबर्स को कन्वर्ट करने की decimal से hexadecimal में, और इस बार थोड़े से बड़े से नंबर्स लेंगे और देखेंगे एक ट्रिक जिसकी मदद से हम किसी भी नंबर को इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं हमारे hexadecimal सिस्टम में, और हमें ये डिवीजन वाली मेथड यूज ना करनी पड़े। तो जैसे हमने हमारी octal और binary number system में किया था कि हम पहले एक स्केल बना लेते हैं और जिस भी नंबर को हमें कन्वर्ट करना है उसको हम चेक करते हैं कि वो हमारी स्केल पे कहाँ लाई करता है। तो यहाँ हम क्या कर रहे हैं कि 16 की पावर की स्केल बनाएंगे, 16 रेज टू 0, 16 रेज टू 1, ऐसे पूरी स्केल बनाएंगे। और उसके बाद जैसे हमें कोई नंबर कन्वर्ट करना है, मान लीजिए 1025 नंबर कन्वर्ट करना है, तो 1025 नंबर को कन्वर्ट करने के लिए हम सबसे पहले क्या चेक करेंगे कि वो हमारी पूरी स्केल में कहाँ लाई करता है, कौन से दो नंबर्स के बीच में लाई करता है। तो आप देख सकते हैं कि वो 256 से बड़ा होगा नंबर, जो 1025 है वो 256 से बड़ा होगा और हमारा 4096 से छोटा होगा, यानी वो यहाँ पे इन दोनों के बीच में कहीं लाई करेगा। अब मैं सबसे पहले क्या ट्राई करूंगा कि मेरा जो 256 नंबर है यानी 16 रेज टू 2, उसको यूज करके मैं हमारे इस नंबर के सबसे पास पहुंच जाऊं। तो अगर हम देखें तो 256 इंटू फोर कर दें तो 256 इंटू फोर हमारा क्या आता है, 1024 आता है। तो हम क्या करेंगे कि हमारे इस डिजिट के नीचे 4 को मल्टीप्लाई करेंगे उसके बाद हम देखेंगे कि हम 16 का यूज करके और कुछ चेंज कर सकते हैं क्या, क्योंकि हमें अब कितने चाहिए, अगर 1025 में से 1024 निकाल दे तो हमें बस 1 चाहिए हमारे इस नंबर तक पहुंचने के लिए। तो अगर हमें सिर्फ 1 चाहिए तो हम 16 का यूज़ तो कर नहीं सकते, क्योंकि अगर हमने 16 का यूज़ किया तो हम हमारे नंबर से बड़ा नंबर अचीव कर लेंगे जो हमें नहीं चाहिए। तो इसलिए हम यहाँ पे 0 का मल्टीप्लाई कर देंगे और हमारा जो लास्ट नंबर है उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे 1 से, क्योंकि हमें 1 अचीव करना है। तो 16 रेस टू 0 को हम मल्टीप्लाई करेंगे 1 से, और ये जो है 401 ये होगा हमारा hexadecimal इक्विवेलेंट ऑफ 1025। और जैसे हम बात करें हमारे 1024 की, तो अगर हमें 1024 कंस्ट्रक्ट करना है तो हमें बस क्या करना होगा, 400 यूज करना होगा हमारे hexadecimal number system में। और आप देख सकते हैं कि ये जो नंबर है, ये अगर हमें 1024 को कंस्ट्रक्ट करना है binary में तो हमें 11 डिजिट्स चाहिए, जबकि यहाँ पे कितने चाहिए, हमें सिर्फ 3 डिजिट चाहिए, यानी कि ये 1/4 डिजिट हमको चाहिए यहाँ पे hexadecimal number system में कंपेयर टू binary. तो इसका significance यही है कि हमारे binary के कंपैरिजन में हमें यहाँ कम डिजिट्स चाहिए किसी भी नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए, इसलिए हम hexadecimal number system use करते हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि हम कैसे किसी नंबर को, hexadecimal नंबर को कन्वर्ट करते हैं हमारे decimal में। तो हमारे किसी भी hexadecimal नंबर को decimal में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, उसको मल्टीप्लाई करते हैं 16 raise to I minus one से, यानी कि हर एक डिजिट को हम मल्टीप्लाई करेंगे 16 raise to I minus one से, जहां पे आई क्या है, उस पर्टिकुलर डिजिट की जो है पोजीशन वो है हमारा आई। तो चलिए अब ट्राई करते हैं किसी रैंडम नंबर को हम कन्वर्ट करने की। मान लेते हैं वन एफ थ्री ए, ये हमारा कोई hexadecimal नंबर है, इसको हम कन्वर्ट करना चाहते हैं हमारे decimal number system में। तो हम कैसे करेंगे कि सबसे पहले हम ए को मल्टीप्लाई करेंगे, उसकी पोजीशन है हमारा फर्स्ट डिजिट है, तो क्या इसको हम कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, 16 रेज टू 0 से, क्योंकि 16 raise to 1 minus 1 0 होगा। फिर यहाँ पे इसे हम मल्टीप्लाई करेंगे 16 रेज टू 1 से, इसे हम मल्टीप्लाई करेंगे 16 रेज टू 2 से, और इसे 16 रेज टू 3 से। तो इसमें क्या क्या होगा, 16 रेज टू 3 क्या है, 4096, तो 1 into four zero nine six plus ये होगा हमारा 256, तो एफ क्या है हमारा 15 है, तो 15 into two fifty six plus three into sixteen plus हमारा ए क्या है 10 है, तो 10 इंटू वन, क्योंकि 16 रेज टू 0 1 होता है, तो 10 इंटू 1।
तो इसका जो समेशन होगा वो हमें देगा हमारा hexadecimal का decimal इक्विवेलेंट। तो इस एक्सप्रेशन का हमारा समेशन निकल के आता है सेवन नाइन नाइन फोर। और अगर एग्जाम में कोई इतना बड़ा नंबर आया तो आपके लिए हमेशा कैलकुलेटर अवेलेबल होंगे, तो आप कैलकुलेटर पे अपना पूरा इक्वेशन या फिर ये जो एक्सप्रेशन है उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। मुझे वीडियो को पॉज करके इसको कैलकुलेट करना पड़ा। तो उसके अलावा बात करते हैं तो हम hexadecimal नंबर को ऐसे हम इक्वेट करते हैं हमारे decimal number system में, और हमारा जो hexadecimal नंबर था वन एफ थ्री ए उसको हमने जब इक्वेट किया तो हमारा आया सेवन नाइन नाइन फोर। अब देखते हैं कि हम कैसे हमारे जो number systems हमने अब तक पढ़े जो है binary, octal और hexadecimal, उनका इंटर कन्वर्जन कैसे करते हैं कि कैसे हम binary से octal में या फिर binary से hexadecimal में नंबर को ले जाते हैं। तो अगर हमें किसी भी number system के बीच कन्वर्जन करना है, जैसे binary से हमें octal या फिर hexadecimal में कन्वर्ट करना है, या फिर octal से हमें binary या hexadecimal में कन्वर्ट करना है, या फिर hexadecimal से मुझे binary या octal में कन्वर्ट करना है, तो ये सारे जो कन्वर्जन है उनके लिए हम क्या करते हैं कि पहले मान लीजिए कि मुझे octal से hexadecimal में कन्वर्ट करना है, तो मैं क्या करूंगा कि सबसे पहले octal नंबर को इक्विवेलेंट हमारा decimal नंबर ढूंढूंगा, यानी कि हम octal से पहले decimal में कन्वर्ट करेंगे, फिर decimal से हम hexadecimal का। तो मुझे किसी भी number system के बीच का इंटर कन्वर्जन करना है, यानी कि मुझे binary से हमारे octal या hexadecimal में कन्वर्ट करना है, या फिर octal से मुझे binary या hexadecimal में कन्वर्ट करना है, या फिर हमारे hexadecimal से मुझे binary या octal में कन्वर्ट करना है। तो मैं ये सारा कन्वर्जन कैसे कर सकता हूँ कि मेरा जो पहले का नंबर है, यानी जैसे मान लीजिए मुझे binary से hexadecimal में कन्वर्ट करना है, तो मैं binary से सबसे पहले कन्वर्ट करूंगा decimal में, फिर वहां से मैं कन्वर्ट करूंगा हमारे hexadecimal में। सिमिलर हमारा octal का है कि पहले मैं कन्वर्ट करूंगा octal को decimal में, फिर वहां से मैं कन्वर्ट कर सकता हूं उसको binary या फिर hexadecimal में, और ऐसे ही हम कर सकते हैं हमारे hexadecimal को पहले हमारे decimal में, फिर वहां से हम किसी और number system पे उसको वापस से कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ऐसे होता है हमारे इंटर कन्वर्जन हमारे किसी भी number system से दूसरी number system में। तो आज की ये वीडियो यहीं खत्म करते हैं, मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में जहां हम बात करेंगे हमारे साइंड अरिथमेटिक के बारे में, साथ ही साथ डिस्कस करेंगे हमारे floating point numbers के बारे में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद।